अभी तक आपने Astro Tak को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। आषाढ़ माह में क्या करें और क्या ना करें, जानिए इस वीडियो के माध्यम से। नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर श्रीपति त्रिपाठी। हर महीने में पूर्णिमा का पर्व मनाया जाता है। ज्येष्ठ माह में पड़ने वाली पूर्णिमा को ज्येष्ठ पूर्णिमा के नाम से जाना जाता है। इस पूर्णिमा से ज्येष्ठ माह का समापन होता है। इसके बाद आषाढ़ माह की शुरुआत होती है। सनातन धर्म में आषाढ़ माह का खास महत्व बताया गया है। इस दौरान भगवान विष्णु की विशेष पूजा अर्चना की जाती है। मान्यता है कि ऐसा करने से जातक को सभी प्रकार की परेशानियों से मुक्ति मिलती है और सुख समृद्धि का आशीर्वाद प्राप्त होता है। इस दिन न करें ये कार्य। आषाढ़ माह में देवशयनी एकादशी पड़ती है। इस एकादशी से चातुर्मास की शुरुआत होती है। इस अवधि के दौरान मांगलिक कार्य जैसे जनेऊ संस्कार, मुंडन, शादी आदि कार्य नहीं किए जाते हैं। माना जाता है कि इन कार्यों का शुभ फल प्राप्त नहीं होता है। इस माह में जल की बर्बादी नहीं करनी चाहिए, इससे पानी का अपमान होता है, इससे इंद्र नाराज हो जाते हैं। आषाढ़ माह में देर तक नहीं सोना चाहिए, इससे इंसान का शरीर निरोगी रहता है। इसके अलावा तामसिक चीजें जैसे शराब और मांस मदिरा के सेवन से परहेज करना चाहिए। खासकर क्या करें या कौन से करें ये कार्य। आषाढ़ माह में पिंडदान, तर्पण, स्नान और दान किया जाता है। मान्यता है कि इन कार्यों को करने से जातक को पूर्वजों का आशीर्वाद प्राप्त होता है और जीवन की परेशानियों से मुक्ति मिलती है। शास्त्रों के अनुसार इस माह में सूर्योदय से लेकर आपको बता दें कि सूर्योदय से पहले उठकर स्नान करना चाहिए और सूर्यदेव को जल अर्पित करना चाहिए, पूजा पाठ करना चाहिए। आषाढ़ माह में अधिक गर्मी पड़ती है तो ऐसे में श्रद्धा के अनुसार जलों में जल है, हाँ, श्रद्धा के अनुसार लोगों में जल और सत्तू समेत आदि चीज़ों का दान करना चाहिए। इससे सुख समृद्धि में वृद्धि होती है। अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। नमस्कार।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए Astro Tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।